सिंदू घाटी सभयता एक नगरीय सभयता है इसे हरपा सभयता के नाम से जानते हैं सिंदू घाटी सभयता की जो शुरुआत हुई वह पहले नगर हरपा से हुई है और हरपा के खोज दयाराम सहनी ने उन्हें सेकाइस सिस्वी में किया था याद है किसके साथ सुरुवाती में चार्ल्स मैसन ने क्या किया इसका खोज किया तिमेमेन सुरी चार्ल्स मैमेन ने किया फिर क्या हुआ समय बदला और इसके देखता फिर दूसरे लोग के कंसंट में फिर दैराम सनी ने क्या क्या हरपा की खोच की चुकि पहला सहर था इसलिए सिंदुगाटी सब्यता को हरपा सब्यता के नम से जानते हैं हरपा सब्यता के यूग के बारे में कहा गया है लगभग 13,00,000 उसका जो चेतरफर है वो कितने लगभग 13,00,000 की बाद हम लोग चर्चा किया थे हरपा सब्यता की जब हम लोग चोहद्दी की बात करें जिसको हम लोग उतरी दक्षनी पूर्वी और पच्मी की बात करते हैं तो उत्तर में जम्मू काश्मीर और इसके पूर्वी छोतार में उत्तर प्रदेश ठीक है,र पच्षमी छोत्र में पाकिस्तान का बलुचिस्तान वाला भाग जो सबसे लास्ट में है, और दक्षिन वाला भाग महाराष्ठ है, ठीक है न? मैंने आपको कहा था कि जब हम बात करते हैं जम्मू कास्मीर में एक जगह है जिसका नाम है मांडा ठीक है ना जिसको हम पांडा कह दिये थे ठीक है ना और उस मांडा पे पूरा का पूरा उतरी छोड़ है जबकि पच्चमी में उत्तर प्रदेश का जो बलुचिस्तान का भाग यह बढ़ाय थे और दक्षनी भाग में कौन सा नर्मदा नदी का एस्त्रेंथ है ठीक है ना या पहले तो बताए गया था नर्मदा नदी लेकिन सबसे जो आखडी जो कहना है उस नदी का ठीक है ना प्रवरा नदी ठीक है ना प्रवरा नदी पर वो जो आखडी जो सबसे दक्षनी जो इसका छेतर है वो मिलता है यह हम लोग चर्चा किये थे उधर जो है वो दाक्स नदी है और इधर उतर प्रदेश में जो हम लोग अलमगीर पूर की चर्चा किये थे अब हम लोग बात करते हैं कि यह जो मिला है जितने सारे सहर सिंदू घाटी सभयता की उस सिंदू घाटी सभयता की जितने सारे सहर है उसका अधिकांस भाग पाकिस्तान में है तो अखिरकर कौन-कौन सा पार्ट में कौन कौन सा चीज है वही हम लोग जानने वाले हैं आज के इस अध्याय में ठीक है यानि आज सिंदु गाटी के सब्यता का पार्ट टू कर रहे हैं जिसमें हम लोग परहेंगे कि सिंदु गाटी सब्यता के कौन कौन से सहर कौन कौन सा चीज कहां कहां मिला तो हम लोग उस दिन पढ़ चुके थे कि हम लोग को जो पराप्थ हुआ है अवसेस या जो सहर हमें मिला है वो सहर तीन जगों से पराप्थ हुआ है पहला पाकिस्तान, आफगानिस्तान और भारत हम लोग चर्चा किसी किये थे पहले आफगानिस्तान की किसकी बचो आफगानिस्तान की और उस आफगानिस्तान में हमको कौन-कौन सा सहर मिला था उस आफगानिस्तान के बारे में हम लोग ने सायद यह ना तो आफगानिस्तान में सबसे पहले हमें मिला था कौन सा सहर जिसका नाम क्या है सोतुगही क्या है सोतु गई मिला था और सोतु गई जो है वो काह इं पामीर के पठार यह एक theoretical part है चुकि यह जगा का नाम है तो जगा का नाम है समझाने वाला क्या होता है आपको सिर्फ याद करना है कि अफगानिस्तान में कौन-कौन सा जगा मिला मुझे वो कौन-कौन सा पार्ट है जैसे मा लिजे न कि ये कभी बांध हुआ करता था इस बांध के इलाकियों को फलाना गाउं कहते थे लेकिन ये बटवारा हो गया तो उस भाई के हिस्से में क्या परा थीक उसी परकार है कि पहले तो अखंड भारत था लेकिन जब समय के अंसार सब टूट फूट के अलग हुआ तो आज अफगानिस्तान है आज पाकिस्तान है भारत का कुछ भाग है तो अफगानिस्तान के भाग में पहला भाग हम लोग ने चर्चा किया दूसरा भाग जो आप लोग को मिला है बच्चो उसका नाम क्या है उसको बोलते हैं अलिंद देपे लिखा हुआ है ना अलिंद देपे समझ में आ गई ये हिंदू कुस परवतमाला और कुनूरकूल परवतमाला परवत का पठार जो हम लोग को मिला हुआ है इसी का तीन पार्ट है ठीक है जो आप लोग को हम परहा रहे थे अभी कि अफगानिस्तान में जो हमको पहला जो पार्ट मिला है उस पहले पार्ट का नामे सोतु घही समझ रहे हो और इस सोतु घई जो है सबसे पहला कहां मिला पामीर का पठार और यहीं पामीर का पठार का जो हमको पहला पार्ट मिला हुए हिंदु कुस परवत माला और कुनुलून परवत अब समझ में आ गया यानि वही छेतर पठार का यह दो पार्ट है इसी पार्ट पे वो उस एरिय हमको मिला किलर है नेक्स्ट कौन साब बच्छो पाकिस्तान पाकिस्तान की रहा थानी इसलामाबाद आतंक देश एकवल टू पाकिस्तान जिसका श्रक्चर कुट्टा से मेच करता हो ठीक है जिसकी भागालिक इस्तितिक कर सकते हैं जिसका अब मैप देखेगा वह एक्दम क पकिस्तान के बारे में भारत का इतिहास सह महाँ नहीं आ रहा है पाकिस्तान का इतिहास कोण पार एगा wehow to तो 1947 में बावा के सामने पैदा हुआ है ठीक है उने इस सो सैंतालीस में ठीक है दादा जी के उम्र से उसका कौम उम्र है पाकिस्तान का तो उसके बारे में क्या परा जाए भारत अखर्न भारत रहा है इसका इतिहास तो समझ रहे ना पांच लाक इसा पुरु से सुरू कर पचीश सो इसा पुरु से लेकर के सतरह सौ पचास किसी किताब में तेइस सौ पचास भी लिखता है समझ गया ना पाकिस्तान के तीन प्रांतों में हरापा अब्पा साभ्यता का अस्थल परात है पाकिस्तान में कौन कौन प्रांत? तीन पहला कौन प Juliet, दूसरा कौन, तीस लिखाओ पंजाब में कौन सा जिला मांट गोमरी जिला पच्मी पंजाब पाकिस्तान का एरिया जो रावी नदी के टट परिश्थी थे किन दीके रावी नदी का सीन्द पार्ट अभी सीन्द जो भाग मिला उस सिंद में कौन-कौन है देखो ध्यान से सिंद में पहला जो सहर मिला उसका नाम है मोहन जोदरो कौन जोदरो महन जोदरो कहा है लड़काना जीले में है सिंद पाकिस्तान परता है मोहन जोदरो सब्द का अर्थ होता है प्रेतो का टीला मैंने कल समझा रखा था मोहन जोदरो का अर्थ होता है मिर्तको का टीला प्रेत का टीला भूतों का टीला समझ भागें और वहान यह झालने के प्रमान मिले है वहां घर ठीसे हैं बायदमने पाकिस्तान का पहला दो पार्ट था उसे तरह पाकिस्तान का जो सिंद भाग है उसमें आपको चार सहर मिले, कितने सहर मिले? दूसरा का नाम मिला सोत काह को साधी को और नदी के तटपर और तीसरा मिला बाला कोट बिंदार नदी के तटपर समझ मा गया यानि पाकिस्तान में कितने पार्ट हैं तीन पार्ट पहला पंजाब दूसरा सींद और तीसरा बलुचिस्तान जो पंजाब वाला पार्ट मिला मं गोमरी जिला में मिला जो मैंने आपको उपर परहाया जो रावी नदी के टट पर है सीख है जब कि सिंद्ध वाले में पहला मिला मोहन जोदरो दूसरा मिला चनहुदरो तीसरा मिला कोट डीजी चौथा मिला अमरी समझ में आ रहा है अब और जो भारत बलुचिस्तान का जो पाकिस्तान का जो तीसरा पाट है बलुचिस्तान वहाँ पर हम लोग को मिला सुत गोडर जो दास नदी किनारे पर है सुत काको साधी कोर नदी किनारे है और बाला कोर किस नदी किनारे मिंदार नदी किनारे समझ मागया अब चाचा करते बच्चों किसकी भारत की किसकी भा आप लोग जानते हो भारत का एक बहुत फेमा जगह है जो पहले आप लोग जानते हो पुर्वी भाग कौन सा उत्तर प्रदेश तो होबे करेगा दक्षिनी भाग में मुंबाइक फंसा था है की नहीं देखो कौन-कौन राज उत्री भाग में कौन फंसा गया था जम्मू कास हमको तकाव दिमाग लगाना अगर मैप ठीख ठाक हो तो कि सबसे पुर्वी उत्तर प्रदेश हो गया थो उत्तर प्रदेश से पहले हे कोणों होगा अग्राइब और वहां तो नहीं जाएगा और सबसे उत्री जमु कास्मीर बोल दिया तो ओकड़ा पहले होगा उपर नहीं है और सबसे दक्षनी बोला है तुमको महराश्ट महराश्ट के बाद केरल में नहीं तरपएगा उधरे रह जाएगा समझ मैं नहीं दिमाग की बात है यतने दूर में गोल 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 गूमा होगा तद देखो मैप के साहरे हमनों देखें कि मैप समझना कितना जोड़ी होता है ज अच्छो गया दूसरा मिल आपको पंजाब आउर नीचे घसका उसके जैस नीचे कौन चेनाा फिर उथर घसक गया राजस्थान फिर इसे र्क, उतर गया तो ही तो नहीं सिंह्म्ने आ रहा है такие मैप समय व्ग्र ऑनेगमी तो इस तो तीनों connected है और यह को हमारा सबसे पूर्वी परदेश कौन उत्तर परदेश यही नहीं बुगा भारत में मिलने वाला जगह इसके अलावा हमको कहीं नहीं मिला तो नहीं मिला अब नाम याद करना है बहुत असान है मैप का एकदम सीधा याद लगो यह तुम्हारा भारत का मैप है उपरी छोर हमको ज़्यादा इधा उतर नहीं जाना है भाया जब उपरी में तुम जा रहे हो तो एक बार अपना मैप दिमाग में से ट कर यह तुम्हारा जम्मू कास्म में पाकिस्तान वाला इलाका ये वाला है पाकिस्तान वाला हम गर्या में परहा डिया था और शबते आखो dér यहां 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 ताकि आपको दिमाग में जल्दी सेटल हो आधा पाट काटके 21 चेत्र में कहां जा रहा है ठीक है अब देखिए हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके तो जम्मु कास्मी में कौन सा जगा मांडा याद है जम्मु कास्मी में कौन सा जगा मांडा अब मांडा जगा में हम लोगों क्या मिला अखनूर जिला में चीनाम नदी किनारे यह तो आपको यादे है पंजाब में क्या मिला रोपर मिला, सतलो नजी किनारे पर, दूसरा कौन जगा मिला, संगोल, हर्याना मिला, बनावली, हिसान, राखी गर्डी, जीन्द जिला में, राजास्तान, काली बंगान, आप लोग 12 में पढ़ है, कली बोले थे हम, काली बंगान किस में है, गंगानार जिला, घगर नदी के तथ परिस्तित है, यारे आप से कोशन qualidade काली बंगान किस नदी के चटठ परिस्तित है, घगर नदी, सरसती नदी कि कहानी सुनिए, सरस्टी नदी दो पार्टने बखती है, पाकिस्तान में जाएगी युस नदी का नाम है, हाकर नदी और भारत में याईगि उसक पाकिस्तान में हाकर नदी और इधर घंगर नदी यही जानना है आपको और कुछ नहीं तो इन सबी चीजों के बारे में हम लोगों ने जान लिया अब हम लोग आगे बढ़ते हैं किस राज्य के बारे में जाने है तब ही तक गुजरात के बारे में पढ़े जम्मु कास्मीर के बारे में पढ़े अब हम लोग कहां पहुंचते हैं पंजाब के बारे में पंजाब के बारे में पंजाब के बारे में पंजाब के बारे में पहुंचते हैं गुजरात सबसे अधिक जो हम लोग को देखने को मिला कि गंदा कियों है रही यह सब्सक्राइब कर देश जब अजाद हुआ सब्सक्राइब कर प्राप्ति के परशाद हराप्ता सब्सक्राइब पूरा अस्थल गुजरात राज में खोजे गए कोशन यहां से एक बन चुका है जो गोल गोल घुमा हुआ है कोशन पूछेगा सबसे अधिक हराप्ता सब्सक्राइब कर नगर कहां खोजे गए पाकिस्तान में कहां खोजे गए पाकिस्तान में अब कोशन पूछेगा कि सब्सक्राप्ता के प्राप्ति के बाद सबसे अधिक हर WTF, अबेता के जच्छे तर इंहीं खुझे गए, गुजरात मे, कहा खुझे गए, इह समझ ना है, तो गुजरात में स्वतंता प्राप्ती के पष्चाथ, उन्हें लाइन लिखा हुआ है, ऐसा ही नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब लिखा हुआ है, आच्छे थे पढ़े स्वतंता प्राप्ति के पच्चाथ मतलब देश अजाद हो गया उन्हें से 47 के बाद ठीक है ना तो सबसे ज्यादा कहा मिला गुज्रात मिला जैसे कचकरन, खंभात और सौराष्ट सौराष्ट में बच्चो सौमनाथ हैं, गुज्रात में ही कौन है? सौमनाथ भगवान संकर का जो 12 जोती लिंग है, उसमें से एक सौमनाथ भी है सौमनाथ मंदीर का जो है, स्वतंता प्राप्ति के बाद जो निर्मान करने वाले वेक्ति उनका नाम है सरदार बल्ला भाई पटेल बुझे, लेकिन उनको देश को जो समरपित किया गया है, वो लगभव उन्हें 92-93 के असपास देश को समरपित किया बना के उसको कहा गया है कि 17 बार उस मंदीर को तोरा गया है, मोहमद गजनेवी जब भी आता था तो वहां के मंदीरों को क्या करता था, लूट देता था, तोर के हटा देता था, समझ मा गया लेकिन वो समनात मंदीर को बचाया गया, हिस्ट्री में आप लोग को हम पराएंगे आगे, तो वही सौराष्ट वाला इलाका है, बहां समझ भाई, कच का रन, कच का रन में क्या क्या मिला, सुन लो, यानि इसका गुजरात का ही पार्ट अभी चल रहा है, कच के रन में मिल कोई आजाता है हिमें, सुत सुत कड़ी तरह जाता है, यहां सुत कोटा ना इहां भाईत में, गुजरात में, किस एरिया में, कच का रन में, गोरा नधी, हड़ी जोसको भूजी ला मिला हुआ है, धौला वीरा, कच जिला, मनसर रोभाणन नदी के बीच वश्थित है, बा पहामदाबाद जिला हे बहुत वैमस इलाका है और भोगवा नदी के तक्ठ पर है भोगवा नदीयों सावर्मती के संगम पर तरमती नदी सब्सक्राइब का असरम किसमें कि थे महत्मा गांधी और उनके पत्नी मिलकर चलाते थे सावर्मती आसरम कुछ द्रोग के लिए चला जाता था भारत की सबसे गंदी नदी कौन है सावर मति नदी उसमें कोड़ी सब अस्वनान करता है जिसका इसकीन पुरा पूरा एक्दम सर्म उधा रहा था हुए सब जाता है उसमें कुछ दोगी का एक अरिया है वो समझे तो सावर्मतिनदी के बारे में हैं सौराष्थ र इस गोदाबरी नदी को बच्चों हम लोग बिद गंगा भी कहते हैं कौन गंगा बिद गंगा या दक्षीन भारत की गंगा की उपाधी परापत है किस भारत की दक्षिन भारत की गंगा याद रखेंगे गोदावी नदी को क्या काते हैं दक्षीन भारत की गंगा ठीक है ना पंडी जी आएंगे मंतर पढ़ेंगे लोटा में जल रखवा दें गंगा जला उसके बद कहेंगे पलो लिजे गोलो घुमाई उसने बोले ओम गंगेच जमने चैवा गोदावरी सुनाई दिया यह गोद समझ रहे कि नहीं समझ रहे तो सरस्वती भी बढ़ चुका है और गोदावरीया सौब को लोटे में समा देते हैं तैके दर में इसा बुद्धी है देख रहे हो एक बढ़ मंतर परा लोटा में घुसी आ गया है बहरा है कहां तुरंत मुर्दे का रास्ता पावर कितना है उ गर्ऑ की संग्या दी गई जो ने परकार है जिसमें से जितने मिले उसमें से सा इसे नग्र मीकल मिला यतना जो अपलो परे उसमें से मांतर सा सथ वो को नगर का उपाधि मिला कौन스 कौन रपका मोहंजोद्रो चन से पढ़ना जवड़ी है अब यहां से कौन कौन चीजों के साक्ष मिले किसने इसकी खोज की इन सब चीजों के बारे में हम लोग जानेंगे किलियर है सब को फेसे मैं रिपीट कर देता हूँ पूरो सिंदु घाटी सब्यता में जितने सारे हम लोग को जगा प्राप्त हुए उस जगा में से कितने साथ को हम लोग ने क्या मिला नगरो की संग्या दी गए जिसमें पहला नाम क्या है हरपा मोहन जोदरो चन हुदरो लोथल काली हो रही है हरपा की क्योंकि सिंदु घाटी सब्यता का परिनत नाम हरपा सब्यता रख दिया गया था दयाराम चानी ने उन्हें से कैसी में जोर्ज मार्चल के नेत्युत में ठीक है ना चार्ल्स मेमन ने इसकी सुरुवात की थी लेकिन जोर्ज मार्चल ने इसका क्या किया पूर्ण बक्षान कर दिया उनके नेत्वित में क्या हो इसकी खुदाई शुरू हुई और दयाराम सहनी को क्या मिला बच्चो सफलता मिला इसकी खुदाई पूरातत विभाग के निर्देशक जिसको डायरेक्टर कहते हैं पूरातत विभाग का अध्यक्ष भी तुम कह सकते हो वही अध्यक्ष सहाब कौन थे सौरू जोन मारसल के निर्देशन पर राय बहादू दयाराम सहनी के द्वारा 1921 में किया गया नाम याद जयान कारी देने वाला वेक्ति था उसका नम क्या था उसका नम तक चार्स मैमन ठीक है ना लेकिन जोर्ज मारसल के पूरा एकदम क्या बोल सकते उसको नाम हो गया क्वालिटी थी ज्यादा फोकस में आ गया ठीक है ना जैसे मान लोग किसी का कोई हेड होता है इसका मदद थोड़ी को दीन पर वही काम करता है सपोटर भी तो बहुत ज्यादा काम किया लेकिन कहीं पर नाम किसको होता है जैसे मान लो इस वर अगर चंद्यान थ्री लॉंच कर दिया तो उसको जो परमूख होंगे वह आके मीडिया के सानु मुखातिब होते हैं कि बहुत बहुत ब मतलब कुछ लोग काम ही होता है जो मार्केट बनाने का बारी लोग का जवाब देना को उसमें से हो सकते हैं डारेक्टर लोग ठीखे बात्मारत सें हैं, यह अस्तल पाकिस्तान प्रांत के माउंड गोमडी पंजाब के रावी नदि के किनार पर रिस्ति थे, इस अस्तल में निमtvलीकीत आपसे प्राप्त होंगे, पहले यह याद रखो, आपको परायत देना, कि पाकिस्तान में कोन इलाका? पंजाब, कुन सा इ मनत गोवरी जिला मत गोमरी जिला में कोध़ी मिला है यह रावी नदी किनार पर हरज आपपा मिला कौन इसी मोज करता है अभी लगाने का समय चल रहा है तुम लड़की हो तुम रोद देते हो अपने आपको कमजूर तेल देखो लड़की अतना मजबूत कोई होबे नहीं करता है कठोर सबसे दुनिया में कौन है लड़की और तुम बता रहा है तुम बस की सफर करो बहुत दूर से आरहे हो ठके आदमी हो और तुम्हारे बघर बाज़़का पर एक महिला एंडिज है बईठल ठीक है ना बले कितना ही उम्र का हुआ तुम्हारा उम्र छोटा ही क्यों नहीं हो ठीक है अर तुमको नींद आ गया और गलती से उसके बॉड़ी पर थोड़ा सा हील का ऐसा सट गए गिर गए उलर की बलीगी या वरत बले गुसे में एडिट तुमको समझ में नहीं आता है त तुमको नार देगा तुमको बहुत खराब नहीं लेगा लेकिन लेगा ओ गलती सारी सारी माफ कर दी इस सिच्वेशन को तुम उल्टा कर दो एक और ठकी भी नहीं है रिलाक्स है लेकिन गलती से उसको जहक लग गया एक लरका बगर वाले सीटे बैठा एक बुजर्ग गया ठीक है ना और उसके कंदे पर उसो गई तो उसको जाना है जीवे मेल पहुंचेगा दर्भांगा लेकिन सुतेले रहेगा अब फिर उठेगा तब बोलेगा कोई बात में को सब्सक्राइब और सब्सक्राइब तुम ट्रेन में चले जाओ एक औरत खाड़ा होगा जट अब से कोई जैन्स उठ जाएगा बैठिये लेकिन और अवरत को अगर तुम बोलोगे तेका घौसा किये ना तो इसे बोलेगा और के साथ आपको इसे बैठ जाएगा अपके घर में माँ बन नहीं है अरे पगली माँ बन समझ रहते तो बैठने का बात कर रहते पतनी रती समझ भाया है? तो कहाने का मतलब यहीं समझिए और यह बहुत कठोर होती है इस अब कहाने का है कि कमजोर है पूरा समाच के बारा में सोचता है, ठीक है न? कि सब का जीमवाड़ी है उतके पास यह लिए रोहिया नहीं, विदाई होगा, आज नहीं तो कल होगा, लेकिन दियारम सहनी ने छालश असरी जौर्ज मांसर के नियर्देशन में दियारम सञणी नियुक्त के खुदाई कर दी। और वट्मान इसतिति में पाकिस्तान में क्यानी हरपा कहां पाकिस्तान में? जिल्म मंट गौवरी में 29 चैतinku में परता है, पंजाब वाले 6 स कि खुज किसने की दयाराम सहनी ने कब की उनाइस वह कई समें के लिए रहे हरापा का वर्तमान इस्तितिका है पाकिस्तान में किस जीले में मंड गोवी का कौन सा छेत परता है पंजाब अम राइट अब कुछन यहां ती पूछता है कि हरापा में कौथी कौथी मीला खोदे तो कथी कथी मीला पहले कि भगवान तब अधी बाग का मुरी लगा लिया चुवा पर चौह रहा है कोनो मुरे पर उड़ जा रहा है कोनो सापे गर्दन ले ले कोनो अधे गर्दन बटे तब ठीक था लेकिन जानने को यह मिला कि कोनो भगवान जी हूँ खेते में से अब आप सबको पता है कि म माता सीता का उद्गम कई से खुदाई से हुआ है राजा जनक जब हल जोत रह थे ते उगहारा मिला घहरा उस घहरा में से एक लरकी पराप्त होई ठीक है न उसका नम सीता था बुझे उसकाव लोग सिर्पचाही के नाम से जानते हैं सिर्पचा ओरना हो किम्हार काशाय के सबocycle हुआ Gil earned इससी में आपको परमान मिला तक क्षूदाइए यार रख कोई सम्झाने वाली बात रापभा में मिला स्रमी का वास जिसको हम लोग आज कि समय में सलंबस्ती कहते हैं सलंबस्ती अब होता होगा स्तर भी होता है आ हम लोग जी सेडिया में रहते हैं वहां से कुछтории पर जी तोला का बहुत पता रहता है उसको पता है लडरका लुग को, इससर पता रहता है तो उसी तरह मजदूल का एक एडिया सबसे ज्यादा सलह में यह посitionally मिलेगा वह दर्लें कि मिलता है कीमा का मेंला शुती बहुत सारा है वहां पर बहुत लोग रहता था है तो कुमारों का चाक स्रामी का आवाज का मतलब जो मतलब जotional कただ हे पटना का ग गोलगर जो उसमें किस के लिए बynnittना को इसमें के लिए अजके समय को रसको ऐसे परपत हुएSH और 16 की 2 पंगतिया यानी 50 जुने 20 मेटर में वरिया ज़ी म क्यादान को बहँते पचास गुने 20 मीटर की लंबाई का तामबा का स्केल क्या मिला है तामबा का स्केल मिला है मातरी दवी के मूर्ती मिली है उसके लाब अनाज कूटने का इट का चबूतरा मिला हम लोग के टाइम में लकडी वाला है ठीक है उभी नहीं है पहली बार और आखरी बार तुमको अखरी मिलने को देखने को मिलेगा जब दुलाब बनोगे ना जब तुमारा बिया साधी होगा ठीक है अब जब तुम दुलाब बनके जाओगे ना तब तुमको पहली बार मिलेगा और आखरी बार साध मिल सकता है लड़की को तो भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि उसको धान नहीं कुटना होता है अब तो सब कुछ रेडिमेंट मिलता है अप लोग को पहले के जवाने आपके जवाने में यही अंतर है देखो तामबा का एसकेल माप भी काई ताबूत मिला ताबूत कार्थ होता है लास रखने वाली बक्सा जो आज कल आप लोग देखते होगे कि जो आदमी सात्वी किसम का होता है हिंदू सनातन में सात्वी मतलब जो कंटी उन्ठी ले ले लेता है अपने आपको साधू के शेतर में ढाल लेता है वैसे आदमी को जलाया नहीं जाता है तो उसको हम लोग ताबूत में लॉक करते है या जो क्रिस्चन लोग जो होते हैं उसको क्या करता है ताबूत में लॉक करता है सीज़े डाल दिया मुस्रीम लोगों में पैक तो नहीं करता है लेकिन वोगों ले जाता है तो तावूत में ही रख करके ले जाता है अज कल बिभिन समसान घाट में भी लास को क्या करता है तावूत में लॉक कर देता है और ले के जाता है गाव में बनता उसको बोलते हैं बच्चो पचाटी जिसको ले जाते हैं लोड करके क्या बोलते हैं राम नमसत है बोलते हुए ले जाते हैं उसको बोलते हैं पचाटी जानते हुँ तु लोग उसको बोलते हैं पचाटी और जो बड़ा बनता है जिसको लोक रहता है जैसे त टाइप के नेता हो और तुम्हारा दर्सन करने बहुत लोग आएगा अभी तो कुता भी नहीं देखने आएगा लेकिन अगर तुम हाई फाई आदमी बन जाओगे ठीक है न तो तुम बन जाओगे तो तुम्हारे लास को ताबूत में रख दिया जाएगा और मार फूलों की माला चरह दिया जाएगा तभी एक साइरी याद आती है हमको कि भले मेरा जन्म क्या हो ठीक है सिंपल हुआ हो सदारन हुआ हो लेकिन मैं मौत मसहूर चाहता हूं ठीक है तो मौत मसहूर होने के लिए काम आपको बहुत मसहूर करना होगा कि फलाने जगा का डीएसपी मौर गया है सहीद हो गया है फलाने जगा का चाहिए जया का विडियो मौ गया है ठीक है न आई अलग बात है कि गड़ी आएगे सलाव भले मौड गया घूसकर था ठीक हाना लेकिन फ्रहा हाई-फाइप का अदमी रह गया तो वरना ऐसे मर गया तो फिर वहीं बात है गाओं का लोग कचवरी खाके रह चाएगा ठीक है गदाहा की हड़ी कहां मिला है हरपा में ठीक है गदाहा की बात ठीक है और गदहे की बात तो घोड़ा का नाम नहीं नहीं आया वह बहुत अच्छे कहांस कभी है आज कल इंटर्वीव दिये थे यह विदियो देखे थे हमको भी अरतने से यह और व्याम करने से क्या फैदा कि रूछा नहीं कोई फैदा नहीं है कि घोरा बहुत थी दो ट आप शुकर आजगर पड़ा रहता है लोग आत आहीं साल जीता है हां और बात हैम है लिछ मॉनि पाद कॉंस illustrated बाते से करेगा लेकिन जब तुम्हारा कोई वजूद नहीं है तो किसी का धिलाइसी सुनने का मन नहीं करेगा सत्संग में जाओ भूखे पेटे हैं पंडित खूब अच्छा बात वोलेगा तहीं को सुनने का मन करेगा लेकिन भार पेट भूजन के वो दूठेकार दे रहे हो और फिर पंडी जी बहुत अच्छा संजा रहे हैं अच्छा वह बात है अजो भूखिया उतका पूरा फेबरी पड़ा है इस सलाह वहीं पर से माता चाट रहा है ऐसी कोन करता है चल्दी करिए नहीं भोज सुर हैं नाम यादक है कुमार का चाक, गदहे की हड़ी, सेल खरी, कबरिस्तान, लखरी की ओखरी, अनाज कुटने का इट, माती दे के मुर्ती, तामबे का एसकेल और अन्नागार ठीक है सरमी का आवास कहां मिला है हरापा में तो हरापा से बहुत जादा कोशन बनने वाला था जो मैक्सिमम कोशन था इतना है, दो बात यादक नहीं, हरापा की खोजुने 111 में हुई, धैराम सहनी ने किया, रावी नदी के किनारे पिस्ति थे, जौन मारसले से क्या थे, डिरेक्टर थे, क्या-क्या सामान मिला, क्या सामान मिला, सरमी का घर मिला है, कुमार का चाक मिल कि पूटने का इटी का चबुद्रा मिला है मातरी STEMिक मुर्ती मिल गई में जूसको नागार्या क्या कॉछ समझ में आ गई किसे कुछ बांट नहीं कर रहा है अगला नामे मोहान जोदर 15 पाक सान में है पाकिस्तान में कोई दिक्कत है क्या कौन से पार्ट में सिंध वाले पार्ट में किस पार्ट में तो हमको लग रहा है कि अभी हम लोग पाकिस्ताने बहुआ रहा है ना ठीक है तो इस सिंध वाला में जो हमको मिला उस सिंध वाला में जो मिला हूँ क्या मिला मिर्तको का टीला मिला उसी को न उधर लिखा था प्रियतों का टीला है ना लिखा हुआ निया किसका टीला बुआ मिरतकों का टीला यह सिंदु घाटी सब्वेता का एकमात असल है जहां पर किसी भी प्रकार का कविस्तान नहीं मिलता जिसे यह परमानित होता है कि यह सब्वेता के लोगों पर बाहरी आकमन हुआ था बास आज में आ गई क्योंकि उपाकिस्तान का इलाखा है मुस्लिमों का इलाखा है और वहाँ एक भी कविस्तान नहीं है इसका मतलब तो परमान है ना क्या परमान है कि बाहरी लोग आकमन मिला मौन जोदो की खुदाई सर जोन मार्सल के निदेश में ही राखालदास बनर जी ने 1922 में किया तो यहां ते फिर कोशन पुछता है कि हरपा की खुज 1921 में मौन जोदो की खुज 1922 में किसने की थी राखालदास बनर जी किसने की थी लेकिन उसके डीरेक्टर जो थे वह चाल्स क्या थे जो में जॉन मारसल ही रह गया मतलब जो उते हुए तो मतलब जो सा गया कि डारेक्टर से में हैं हीरो बदल गया ठीक है एक हीरो था दयारामसानी अदूसरा हीरो कौन है रच्छों उन्हें 122 में किस ने किया au only जो के लिए ने तक राखाल दास बनर जी ने किया अब यहां थे फिर सवाल बनाएगा कि यहां अमों कॉ Chest Mira मिला कोंड़ी मिल गया वससे पहले मिल जानले किस नदी किनारे पर हर नीठी किनारे पर और आवी नधी किनारे सुनते हैывать और पर कि मोहन चोद्र कि नदी किनारे पर सिंदुनधी नहीं याद tapped कहें याद पजिक ए से इलागा है सर्ञा क्या हो गया सिंद्य आ रहे शैंदि थर से संइदा से going साथ याद हो गया होगा सिंदु नदी किनारे राखाल दास बन रहे उन्हें इस सो बाइस में सर जोन मारसल कि लिए आगे बढ़ते हैं वरतमान से में यास्तल पाकिस्तान के सिंद परांद के लरकाना जिले में स्थिते कुन में लरकाना लरकोडी रहता तो ज्यादा अच्छ मिला है सरमी का आवास मिला है उसके अलावा क्या मिला हम लोग को वहां से हैं लकडी का अखली मिला पत्थर का इट मिला जो फिर पका हुआ इट का क्वालिटी मिला अब यहां क्या क्या मिला सो देखो सूती कपड़ा का वसे सरी तरी को सूखी न अदमी था सूती कपड़ा मिला है कोन किपड़ा सूती कपड़ा मिल गया और छे मिला के नर्तकी के मूरति के दांसर के जवान सभीक अ डांस करती हुई लड़की सैदी स्पोज में हुई तीरच से घ्यजह करती है और फिर टरा गी कासे के मुर्थी मिले चुकि यह कौन यूगीन सभ्यता है कास यूगीन सभ्यता है समझ भागई ना सिंदुगाटी सभ्यता कौन यूगीन सभ्यता कास यूगीन सभ्यता है ना सीप का बना हुए स्केल तांबे का बना हुए स्केल हराप्पा में मिला है तांबे का बना हुए स्केल मोहन जोद्र मेला कंफूजर नहीं नहीं बच्छों आगे गले गले हुए तांबे का धेर ठीक है ना मने जैसे हम लोग मीठा को गला देते हैं अपसार देंगे तो कैसे मिल जाता है उससे तांबा का गला हुआ धेर मिला हुआ बुझे यानि मौन उकष गया होगा तां गला करके कास में करवर्ड कर रहा होगा इसलिए गले हुए तांबे का परमान कहां से मिलता है मोहन जोद्र से मिला है हाथी का खोपड़ कहां मिला है खातिय खोपरी कहा मिला है मोहन जोदरों में मिला ब्रियाद असनान घर याद रखना सबसे बड़ा असनान घर कहा मिला बहुआ तो अन्ना घर मिला है हरपा में अन्ना घर कहा मिला है अनाज रखने वाला हरपा में नहाए वाला मोहन जोदरों में अन्नागार हरपा में ठीक है ना और असनानगर मोहन जोदरों में है ने बच्चों ब्रियद अन्नागर माल गुदाम यहां भी मिला अब उसकी लेंथ और इसकी लेंथ दोनों अलग अलग देखो वहाँ पर जो हम लोग को मिला वो क्या मिला है वहाँ जो हम लोग को मिला उसकी लेंथ और उसका जो नमगाच सुआ पर सिर्फ अन्नागार मिला है माल गुदाम की सिती 50-20 मीटर है जो कि छोटा है लेकिन बरा ब्रिहद अगर तुमको मिलेगा अन्नागार तो वह कहां मिला ब्रिहद अन्नागार कहां मिला बच्चों मोहन जो दुरह इसकी अगर हम बात करते हैं 24 लमबाई की तो टेरशस्व की तो कितना है 75 तो अगर नहीं याद रहे तो सौने ऐसका है को तो आछिज थर illegर्ट ब्रिहत फॉट कहान मिल जाता हुगा तब गाना बहुत अच्छा हो जाता है, लेकिन मिला ही सिर्फ सोने की हार, कहा मिला बच्छो? मोहन जोदरों में, पुरोहीत आवास, सरमीक आवास, हरपा में, पुरोहीत आवास, मोहन जोदरों में, एक भी साल सभाभवन, सबसे चोड़ी सरके, जिसे राजपत की संख्या द मोहन जोदरों में मिला, तो अन्नागार में भी ठीक लगा जा सकता है, और कुमार का चाक में भी लगा सकता है, दिमाग, कोस्चन गोल-गोल घुमा घुमा के पूछेगा, तो आप नहीं घर बढ़ाएगा, ठीक है ना, आप अपने दिमाग का इस्तमाल करिएगा, और भी दिन तीस सेकंड में जवाब भी देना है इसलिए तीसे सेकंड में उगिला जाना चाहिए कि लिए अब लोग कर देते हैं आपको यानि अब लोग पढ़ेंगे लोथल के बारे में किसके बारे में लोथल के बारे में अब हम लोग भारत में चले आए यानि इस कुल मिला के आ तरह सब सबसे स्टेक्वदी मोहांजोद्रो दी पाइलby यह तक्नद कल देख लोaders इसका वर्तमान समय गुज्राइत में भगवा नादि किना दो या यह बंदरगाः बंदर पंतर श्यूब ने बंदर रहे वेला दना टामने जहां जहाज उत्रएए, जहां में पर समान का constitu vont से उता है उसे हम लोग कहते हैं बंदर ज़िए तपन अर पंदर जो है बंदर जो है वहिस समिंदोरी लाखा है को लिवैगे तो लोगई गुषामद्री समूर्द par करता मुई अख और नमतоде चिए हो टौन नौने नरन थिकि को बनार घंद तो ज्यादा मंजा थिकलना से लेकिन आरेन प दनार राओ, कुन राओ, रंगनात राओ, लोथल की खोज किसने की, रंगनात राओ, किस नदी किनारे है, भोगवा नदी किनारे, भोगवा नदी किनारे, भोगवा नदी किस राज में है, गुजरात में, किस राज में है, गुजरात में, यह भोगवा नदी का जो इलाका जो था, वो कंद जगा था? बंदरगाह था, कैसा था? बंदरगाह करत क्या होता है? जहां पर पानी जहाज क्या होता है? रुकता है, जहां पर हम लोगो समान का अदान परदान करते हैं, या नि कोह सकते हैं, सीप वाला का एस्टेशन, ठीक है? लोथर से मोसर पुटामया की मोहरे मिल सभ्याइधा गरामीन सभ्याइधा और वहां से मुसौइधामिया के मुष्ग पुठामिया के मुहरे मिली है इससे यह परापत होता है इस से परमान होता है कि हमारा connection सिंदु गाटी सबेता का connection या गुजरात का भवा नदी का इलाका जो लोथर वाला इलाका उसका connection किसे रहा होगा मोसो पुटामया की सबेता से बेपार का connection रहा होगा मुझे वहां का समान यहां दिखाए दिए जैसे रोहित के T-shirt में लिपिस्टिक लगा रहेगा तो हम तो समझ में न करें कि इसका connection किसी महिला से है इसके T-shirt में कैसे लगा कि इसके चेहरे मतले क्या बोलते हैं कि सब्सक्राइब बड़ा बाल महिला का नजर आएगा अबु महिला किसी रूप में हो सकती हुआ अलग बात है लेकिन लगा तो है उसी परकार मुहने पराप्त भी मोसर पोटामिया की मोसर पोटामिया का मुहन होने का ये परमान मिलता है कि यहां बेपार हुआ है कहां से बिदेशी छेत्रों में को यहां गडिवारा जीसकोतो डांक या जहाजो का स्रण अस्थल भी मिला मैं न भी से स्वास्तिक का स्वास्तिक मिला कि स्वास्तिक का चीतर बनाने आता है स्वास्तिक का जिस देखो स्वास्तिक बनाने जाए आई से पार दिया आई से पार दिया है ना और आई से पार दिया आई से पार दिया तो यह गौला स्वास्तिक है यह बना रहे हो तो तुम लफरा में हो मुझे यह नहीं करना चाहिए स् अलग-अलग से ज्वाइन करते हैं, ऐसे हैं, मुझे सुनाई दे रहा है, और फिर ऐसे लेके हम लोग काम करते हैं, उल्टा लेकर चलते हैं, तुम लोग तुम लोग ऐसे नहीं करना है, ऐसे लेकर मिलाना है, ठीक, और फिर बिंदू दे दो, और फिर, ठीक, अब तुम काम है ठीक ऐसे कभी नहीं बनाना तो यह स्वास्ति का पर्मान हम लोगों कहां से मिला है लोथल से मिला है लोथल से स्वास्ति का चीन मिला है जो यह पर्मानित करता है कि यह सब्यता के लोग सूर की पूजा करते थे काम, धर्म, ये मोक्ष और अर्थ ये चारो लाइन दिखाता है इसमें चारो लाइन है न मचो काम, धर्म, अर्थ, मोक्ष ये चारो लाइन है लेकिन सबसे पहले जो होता है वो हम लोग करते हैं इधर से जाते हैं काम फिर इधर से आता है सायद इधर हम पुरा confirm नहीं कि इधर लेकिन चारों का नाम अपना अपना है यही है काम, धर्म, अर्थ और मोख्ष यह चारों लाइन होता है स्वास्तिक का ठीक है और तीनों एक जगा के जो आइंट होता है मनारस में एक जगा है जो गुदवलिया चोक है और वहीं से इसका परमान मिलता है कि काम, धर्म, अर्थ और मोख्ष की रास्ता है ठीक है जहां पर आप जाओगे तो मनी करनी का घाट की रास्ता निकलती है एक तरफ धर्म की तरफ जाता है बावबी सुनात के तरफ एक तरफ रुपिया पैसा मार्केट की तो जाता है समझ मैं है तकाम, धर्म, अर्थ और मोख्ष की तरफ तुमको चारो रास्ता वहीं से फुड़कता है तो वहां पर स्वास्ति का बहुत अच्छा वर्णन किया गया है अलग अलग जगहों पर कभी मौका मिले तो वहां जाके घूम भा तो वहां जाइएगा तक कचवरी गली बहुत मसरूर है कचवरी जाके खायेगा अलग कि बकवास लगता है ठीक है चली आगे बढ़िए यहां पर कहता है कि योथर से यूगल सवधान का परमान मिला है जिसे यह परमानित होता है कि इस काल में समाजी व्योस्ता में सती परथा का परचलन था अब देखो यूगल परथान जैसे सवधान मतलब जलाने वाला परथा सती प्रफा में तब लों जानते थे, मारदावा के संगे मोगियों के जलाना, यह पुरानी प्रफा है, हलाकि यह अंदि भी स्वास कह सकते हैं, यह किसी का पती मर गया हो, पतनी साथे साथे जाएगे, तहीं बात को तक इतना बार कहें हैं, क्यों मरती होगी, जैसे हैं उसका पति मारा तो वह ल Kinा नहीं रोता हुए कि हमारो मर लागि मन लागे बापरे बाबा वहमरों लुगा रहिगा हमको लगता है कि पहले की पतनी इसलिए अपने पत न जो अपने पती को परमेसर मानती है कि यह हम हम भुषख का कोनों ब्रृत कर व Tout सावितरी करना हो हाई ताल का तीज करना हो जितना जियाने वाल अपपनियों सब करेंगे लें मरद हो के नहीं मरदेंगे क्या कि एक रहे में हमारा परान है यह मरा तो हम गए समझ भाई आज कल तो फैसन के लिए लोग करता है ठीक है हकीकत बात है यह बात तुम मानो या ना मानो 10% लोग आप से होंगे जो सात्विक्ता के हिसाब से धर्म में आस्था रखकर पूजा कर रहे होंगे 99% लोग वीडियोः फोटो हमारे परिवारी के लोग हो सकते हैं हमारी माताय बहने हो सकती इस बात से कोई गुरेज नहीं हमको लेकिन हम यह बात की गरांटी दे रहे हैं क कोई भी अगर आज कल अभी देखाने हाल फिलाल में काल भेरों के सामने एक वीडियो वारल भूँत लड़की जो है काल हाऊ के सामने जाके कहीं काट रही थी तो बहुत हाइड नियु जा गया था कम चेकंशे कम भगवान को बहुत बकास दो अप होटो वीडियो के चकर में ठीक है कि बॉर्डे जाकर सामने बोला है अकाल भरा को मुह में ठूस रहा है अपी बॉर्डे आप वीडियो बना रहा है यह क्या चलो रहा है सीन इस सिती बहुत खराब है भाई देश की ठीक है ना सची है वही मतलब वीडियो के चकर में कि भगवान को दिखा रहे हैं मतलब देखे लोग जाने की हमारे पर जैसे मानलो कि भारत का फिमस बंदी हो सकता है कासी बिसुनात केदारनाथ टेंपल बहुत फिमस है तिरपती बाल बातना हो उसके साथ मेरा फोटो हो क्योंकि सब लोग जाता है अधका मार कहटा देख लिया हो गया एक होता है लेकिन अगर तुम अंदर चलेगा खूब अच्छे से होता तुम समझो ना वा सर पावरफुल आदमी गया और वहां डायरेक्ट एकदम दर्सन हुआ यही होता अगर बावा कर पाड़ा पकड़ें ठीक है पकड़ें हमको पुलीस आउठा राम उठी एनर है पूरा जैकेट उकेट पुरा भीजाले क्या बनिया से मिले तक तरह का खूसी होता है अब उसको हम नहीं देखा सकते हैं यहां पर कैमरा वीडियो कामरा वाला थाने लेकिन ज भीडियो काम को काम न रहता है टीकै यह साझाज फोन द्यान देना है जादा दिखावा के फ्रमिन नहीं देए ठीक है जो चल रहा है उससे बचिए ठीक है तो इसमें यही बात है सवधान की यानि सति प्रथा का परमान कहां से मिले हैं अनुअ साथै-पत्नी को जला देन आये ऐसा प्राथा होता कि सुरू से ही कि पत dini अगर मर जाए तो पती को भी साथे-साथे ठीक है न कर दिया जाता उसका भी सवगिरिम मतलब है खतम परहम को लगता कि पतनी को भी लोग भगवान मानता उसको भी एक दूसरे का साथ है मतलब रूल बनाना चाहिए तो दोनों का बराबर बनाना चाहिए था कि एक दूसरे को क्या है बांडिंग रहता बहुत अच्छा और आगे बढ़ता लेकिन गलत किया बनाने जो भी व बार आता है संजो का बेटा मर गया चार दिन पान दिन अच्छा दिन भी ता कि सात्वा दिन उधर से आदमी आ जाता है कि जो जो पैसा दिये थे गहना उना दिये थे बेडूर का समान दिये थे सब दे दीजे समझ माएं ऐसा इस्तिती हो जाता है देज नहीं लो भाई देने वाला चक्की कहां से मिला लोथल से मिला सवधान या सती पर्था का परमान कहां से मिला है लोथल से मिला बंदरगाह कहां मिला है लोथल से मिला स्वाफ्ती का परमान कहां से मिला है यतने बात जानना है कि लर है अगला नाम चन हुदरो यह है बवा जहां पर लगाव इस अस्थल की खोज गोपाल मजुमदार ने उन्हें 21 में किया था खोडाई जो है UNRCC 133 मंहाइक के दौरा किया है खोज किस ने किया ? गोपाल मजुमदार ने ¿कें किस ने किया ? मैक्य के द्वारा किया ठीक है ? अब देखो इस अस्थल में बरतमान में सिंधू नदी किनारे पर पाकिस्तान के सिंध परांत में अस्थित है चनहुद्रो पाकिस्तान में ही है तीसरा सहर मिला हम लोग को ठीक है ना पाकिस्तान का कौन चनहुद्रो किस नदी किनारे पर सिंधु नदी के ही किनारे पर है क्योंकि उधर का इलाका तो यहीं है चनहुद्र मोहंजोद्रों के बाद तो चनहुद्रों ही था सिंधु का परांथ सिंधु नदी याद हो गया अब वहां से हमको क्या क्या मिला या अधुईक सहर था माने फैक्टरी व पगली अच्छा इसली इतनी गोडी देखती है पाकिस्तान का हर्मोन वहां ते नजर आ रहा है ठीक है ना पाकिस्तानी लोग बहुत सुंदर होते हैं उसमें यह भी है पुरा गुडिया की तरह देख रहे हैं तो गुडिया का अवसेस कहां मिला भाई मन का मतलब घरा गुड मसेसे सिरिहार बॉक्स बakष मेक 엄ंप कीट जिस को तुम बहु सकते हो सिरिङार का बक्सा मिला है इसी जान कंगी मिला है काज़ल भी लिपसिटिक मिला है सिंदुर मिला है सवब रहा हुआ था की ज़ुह करता कि आ है अंव्रम chilly का देख यह लुगवा लग आई है पहले का सबुस् submerged की वहांब नहीं होगे हम लोग देखियों और क्रिम वहां रखक इधर से ले लड़कावला वहांपर अभाल को फ्रेटा अड़ा प्रेस्टेंडर जमाना गया व्लोग कहता है उसके लेने का जवरत नहीं था उसकी खतम हो गया क्योंकि पहले वही रहता था अब तो लोग जब अपने बहन का शाधी करते हैं तो तरह तरह का नहीना समान देते हैं जिसमें मेक अपूपा शेमाना आसा नीस रखेंग अजिते समान देते हैं जिसमें सिरिंगार की समान रखने की कोई कमी ना हो लेकिन उस जमाले में चनहुदरों में कितनी बड़ी बात है ठीक है न कि एनक है कंगी है काजल है लिपिष्टिक है सिंदूर सब रखाऊ पहले की लड़कियां और महिला में बहुत डिफ्रेंस होते थे बच सबस्क्राइब लड़की लोग महिला का जितना शिरिंगार सब कर लेती सिर्फ सिंदूर बाकी है उह कभी कल माथा पेलंग में टिक लेता है यह लंग टिक रहा बस यह लंग बाकिया के करा कनेक्षण होगा तो रूंदर टिक रहोगा यह में वह कही नुकार कर ठीक ले सिंदूर मिला सब कुछ मिला इसके आगे बढ़ते हैं चनहदुरों से इत पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ता के पैर का चीन मिला हुआ है बिलाया निपते जा कुत्वा धंगते जाए बिलाया निपते जाए कुत्वा धंगते जाए उल्टा है बिलाया कुत्वा निप हम लोग प्रमान में नहीं ले के अजुनी हम लोग करेंगे छुन लोग is रहें वो सारा यहां एक कॉलूम में हैं इसको हम लोग कल याद करेंगा आज रहने देते हैं ज्यादा उभर हो जाएगा तो फिर पचा करना है ठीक है आज जो जो परहा हैं उसको हाजमोले के साथ पानी के साथ ठीक है पूरा एकदम पचा लिजेगा डाइजेस्ट बहरी इं नहीं लगाएगा वह पहला है ना हमारे बहन को भी इस्टो ने बहुत तकलिफ देता है ठीक है वह को अथी भाई आई इसा वेदम फालतू लेकिन इसके बाद वाला जो इतियास है सबको पढ़ने मजा आता है ना कि जहांगीर कैसे सा जहां कैसे नुर जहां को पटा लिया ठीक है ना और सर बताई यह था सर बारा बारा को बच्चा कई से पैदा कर रहा था और इतनी रानिया रखता था कई से करता था इस वाला बात सबको समझने मजा आता है और देखिये था उसकी सास जो इतर बनाती थी सर अव खुशू लगा के जाता था को नैसा राजा था और ऑज़ता की तरह रहाकए गुमता था इसा प्रोपिक इंट्रेस्टिंग सुने में बहुत मजा आता है लेकिन युसलson पाया आधी वशी आया दी साया रट यहथा इनने से घैंने से घाया इस थोन देश को बहुत पीशे धक्या लगए ठीक है अभी आउन महत्मा गांदी जी को रहना चाहिए नहीं तो दिक्कत हो जाए